हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है JRF अड्डा चैनल पर। मैं हूं डॉक्टर प्रियंका गोदारा, आपकी एजुकेटर जो CSIR NET life sciences के लिए प्रिपरेशन करवा रही हूं। ओके गाइस, सो यहाँ स्क्रीन पे आप मेरी क्वालिफिकेशंस देख सकते हैं। अगर आप लोग CSIR NET का एक कंप्लीट अच्छा प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो फर्स्ट ऑफ नवंबर से JRF अड्डा लेके आ रहा है एक नया कोर्स, ओके, जिसके अंदर आ, पेपर के तीनों पार्ट ए, बी और सी कवर करवाए जाएंगे। सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स आपकी क्लासेस लेंगे और आपको सारे नोट्स जो है पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर मिल जाएंगे। सो, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आ, आप फर्स्ट ऑफ नवंबर से इसे ज्वाइन कर सकते हैं। ऑलराइट, और अभी इसके अंदर एक ऑफ़र चल रहा है जो कि है nineteen thousand nine hundred ninety nine rupees में आपको ये कोर्स अभी अवेलेबल होगा। अगर आप इसे अवेल करना चाहें तो JRF अड्डा ऐप को डाउनलोड करें। ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको CSIR NET select करना होगा और जिसके अंदर जाके आप CSIR का कंप्लीट कोर्स लाइफ साइंसेज या केमिकल साइंसेज जो भी आप लेना चाहें वो सेलेक्ट करें। तो यहाँ पे आपको पेमेंट गेट के ऊपर ये छोड़ देगा, जहाँ पे आप पेमेंट कंप्लीट करने के बाद में आप एक्सेस ले सकते हैं। सो गाइज, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ordered tetrad analysis. So ordered tetrad analysis क्या है ये समझने से पहले हम थोड़ा सा क्रॉसिंग ओवर के बारे में पढ़ लेते हैं। Okay, so crossing over basically क्या है, जैसे हम सभी को पता है, it is exchange of genetic material between two homologous chromosomes. Homologous जैसा हमने डिस्कस किया था, जैसे दोनों अगर क्रोमोसोम नंबर वन है तो वो क्या कहलाएंगे, होमोलोगस, जिनके ऊपर same set of genes present है। ओके, और जो आ, हमारा क्रॉसिंग ओवर होता है ये कब होता है, प्रोफेज वन के अंदर, मियोसिस की प्रोफेज वन के अंदर, और उसकी भी जो पर्टिकुलर पैकिटीन स्टेज है वहाँ पर क्रॉसिंग ओवर होता है। ऑलराइट, सो ये देखिए, जैसे यहाँ पे दो ये क्रोमोसोम्स हैं, ओके, एक पर्टिकुलर सेल के अंदर ये प्रेजेंट है दोनों, और यहाँ पर इनके बीच में यहाँ क्रॉसिंग ओवर हो रहा है। और यहाँ पे क्रॉसिंग ओवर की वजह से क्या होगा, जो इनका जेनेटिक मटेरियल है, मतलब जो जीन्स हैं, उनका दोनों क्रोमोसोम्स के बीच में ट्रांसफ़र हो जाएगा। सो, ये मियोसिस फर्स्ट की जैसे हमने अभी देखा प्रोफेज वन के अंदर यहाँ पे इनका क्रॉसिंग ओवर हो रहा है। ओके, यहाँ पे और इसी पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को गाइज, इसी को हम टेट्राड कहते हैं, जहाँ पर क्रॉसिंग ओवर हो रहा है इसी पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को हम टेट्राड कहते हैं। टेट्राड मियोसिस फर्स्ट में हो रहा है। मियोसिस फर्स्ट ख़त्म होने के बाद में यहाँ पे दो सेल्स हमारे बन जाएंगे जिनके अंदर ऑलरेडी जो है जेनेटिक मटेरियल का ट्रांसफ़र आपस में हो चुका है। अब होगा मियोसिस सेकेंड, जिसके अंदर सेग्रीगेशन होगा।
ओके, सेग्रीगेशन का मतलब है इन जीन्स का जो है हाफ हाफ अलग अलग सेल्स के अंदर चला जाएगा। सो, यहाँ पर चार अलग अलग सेल्स बनेंगे। ये चार सेल्स बन चुके हैं। इसके बाद में होगा माइटोसिस, मतलब हर एक जो पर्टिकुलर सेल है उसका क्या होगा, डबलिंग। जैसे कि ये एक फर्स्ट वाला सेल था, इसके दो कॉपीज बन जाएंगी, एक ये वाली और एक ये वाली। सिमिलरली अगर इसको आप सेकंड कहते हो तो इसकी ये दो कॉपीज बनेंगी, इस वाले की ये दो और इसकी ये दो। तो इस तरह से जो है आठ सेल्स यहाँ पे बन गए हैं और इनको हम स्पोर्स कह सकते हैं। ये जो जनरली देखा जाता है फंजाई के अंदर देखा जाता है। फंजाई के अंदर भी जो एस्कोमाइसिटीज है उनके अंदर जनरली देखा जाता है। ओके, हम इसको एक एस्काई फॉर्म में देख सकते हैं। तो ये जो आठ स्पोर्स हैं ये किसके अंदर पैक्ड हैं, एक एस्कस के अंदर। सो, इसी के बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं, तो मैंने एक आइडिया आपको दे दिया है। सो, अब हम बात करते हैं tetrad analysis की, जहाँ क्रॉसिंग ओवर हो रहा था उस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को, जैसे मैंने आपको बताया ये जो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है इसी को हम टेट्राड कहते हैं। और ये हम स्टडी कर रहे हैं यूकैरियोटिक स्पीशीज़ के अंदर जिनकी मोस्ट ऑफ द लाइफ जो है हैप्लॉइड स्टेट में निकलती है। और ये जनरली किन में देखा जा रहा है, एल्गी और फंजाई के अंदर। फंजाई के अंदर पर्टिकुलरली बात करें तो एस्कोमाइसिटीज में हमें ये देखने को मिलता है। और tetrad analysis हम किस लिए करते हैं, इसके दो बेसिक रीजन रीजंस होते हैं। फर्स्ट क्या है, हम जेनेटिक मैपिंग कर सकते हैं, और दूसरा क्या रीज़न होता है इसका, जेनेटिक मैपिंग मतलब कि जो पर्टिकुलर जीन्स हैं उनके बारे में पता कर सकते हैं, और दूसरा रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी के बारे में भी पता कर सकते हैं। ओके, सो यहाँ पे जो जीन्स है उनकी लोकेशन फाइंड आउट कर सकते हैं, और दूसरा recombination frequency. So tetrad analysis दो तरह का होता है, एक होता है ऑर्डर्ड और एक होता है अनऑर्डर्ड। नाउ ऑर्डर्ड जो टेट्राड है, ऑर्डर्ड tetrad analysis जो है अगर हम कहें तो इसके अंदर हम एक ही जीन लेंगे, ओके, और इस पर्टिकुलर एक जीन का हम डिस्टेंस निकाल सकते हैं कहाँ से, सेंट्रोमियर से। सपोज ये यहाँ पे हमारा जीन ए प्रेजेंट है, सेंट्रोमियर से ए कितने डिस्टेंस पे प्रेजेंट है, ये जो डिस्टेंस है हम फाइंड आउट कर सकते हैं with the help of order tetrad analysis. और इसके अलावा हम दूसरी चीज़ जो पता लगा सकते हैं, ये फर्स्ट है तो एक तो हम फाइंड आउट कर सकते हैं distance of a gene from centromere, and secondly second चीज़ जो हम पता कर सकते हैं वो है रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी। ओके, तो ये दो चीज़ें हम ऑर्डर्ड tetrad analysis से पता कर सकते हैं और यहाँ पे सिर्फ एक जीन को हम यहाँ पर लेंगे। अनऑर्डर्ड के अंदर एक साथ में दो जीन्स की हम स्टडी कर सकते हैं और अनऑर्डर्ड tetrad analysis के अंदर हम क्या क्या फाइंड आउट कर सकते हैं। ये जो जीन, ये पर्टिकुलर क्रोमोसोम है, इसके अंदर ये दो जीन्स हैं, ये वाला सपोज ए है और ये बी है, तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस हम निकाल सकते हैं। Distance between distance between two genes. तो पहला पर्पस है अनऑर्डर्ड tetrad analysis का फर्स्ट पर्पस होगा distance between two genes find out करना, और दूसरा इसमें भी रिकॉम्बिनेशन रिकॉम्बिनेशन की फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करना। सो, यहाँ पे भी दो पर्पस होंगे। So unordered and ordered, I guess अब डिफरेंस आपको समझ में आ गया है दोनों एनालिसिस का। और जो ऑर्डर्ड टेट्राड है वो जैसे मैंने अभी बताया, find distance of a gene from centromere, इसका एग्जाम्पल हम जो यूज़ करेंगे वो न्यूरोस्पोरा क्रेसा है। और अनऑर्डर्ड जो है वो find a distance between two genes, और इसके लिए जो हम एग्जाम्पल्स यूज़ करेंगे वो है सैकेरोमाइसिस। ऑलराइट, सो आज हम मेनली पढ़ने जा रहे हैं order tetrad analysis. Okay, order tetrad analysis में हम क्या, जैसा कि हमने अभी बात की थी, जो आपका सेंट्रोमियर है वहाँ से आप कोई जीन तक का क्या डिस्टेंस है वो पता कर सकते हैं, और दूसरा हम रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी का भी पता कर सकते हैं। सो ऑर्डर tetrad analysis समझने से पहले, एनालिसिस समझने से पहले कुछ जो जनरल बातें हैं यहाँ पे वो हम थोड़ा समझ लेते हैं कि जो एस्कस फॉर्मेशन यहाँ पे होगा, जो एस्कोस्पोर्स बनेंगे उनके किस किस तरह से कॉम्बिनेशंस होते हैं और किस तरह से वो सेट होते हैं। सो, सबसे पहले वो समझ लेते हैं। सो, यहाँ पे हम एक नॉर्मल कंडीशन ले रहे हैं जहाँ पर ये जो दो क्रोमोजोम्स हैं दो पेरेंट्स से आए हैं, दो स्पोर्स का यहाँ पे फ्यूजन हुआ है, ओके, और ये एक सेल के अंदर दोनों क्रोमोसोम्स आ गए हैं और यहाँ पर इनके बीच में कोई क्रॉसिंग ओवर नहीं हो रहा है। There is no crossing over, crossing over नहीं हुआ है। फर्स्ट मियोसिस हो चुका है और फर्स्ट मियोसिस में ये जो है दो अलग अलग सेल्स बन चुके हैं। यहाँ पे सेग्रीगेशन हो गया, सेग्रीगेशन के अंदर इसके चार जो हैं अलग अलग सेल्स यहाँ बन गए हैं, राइट।
चार सेल्स बन गए हैं और माइटोसिस के अंदर इनका डबलिंग होगा। ओके, डबलिंग होके यहाँ पे एट स्पोर्स बन चुके हैं। One two three four five six seven and eight. और ये सब किसके अंदर पैक्ड हैं? एक एस्कस के अंदर यहाँ पे पैक्ड है। सो, ये एक नॉर्मल कंडीशन है और इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, जहाँ पे कोई क्रॉसिंग ओवर नहीं हो रहा है, जीन्स का जो अरेंजमेंट है वो वैसा ही था जो उनके पेरेंट्स के अंदर था। सो, इस कंडीशन को हम कहेंगे पेरेंटल टाइप। इसको याद रखना है, this is parental type. Parental type कौन सा होता है? जहाँ कोई भी क्रॉसिंग ओवर नहीं हुआ है। पेरेंटल टाइप की एक पॉसिबिलिटी और हो सकती है और वो क्या है, अगर ये वाला जो पर्टिकुलर क्रोमोसोम है ये अगर नीचे होता और रेड वाला ऊपर की तरफ होता तो उस कंडीशन में ये जो हमारे स्पोर्स हैं वो किस तरह से अरेंज्ड होते, जो ऊपर वाले ये जो स्मॉल ए से डिनोट हो रहे हैं ये चारों ऊपर होते और ये वाले जो हैं ये नीचे की तरफ होते। जैसा यहाँ पे अभी हम देख रहे हैं ये चार जो कैपिटल वाले ऊपर हैं और स्मॉल वाले नीचे हैं, इससे बिल्कुल उल्टी कंडीशन होती है अगर ये रेड वाला ऊपर होता और ब्लैक वाला अगर नीचे होता, राइट। सो इस कंडीशन को भी हम लिख लेते हैं। सो यहाँ पे मैं डायरेक्टली ए से डिनोट कर देती हूँ इसको। सो ये दो पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पे हैं। और गाइज आप अगर देखें तो यहाँ पर जो रेशो आ रहा है वो क्या आ रहा है, कंटिन्यूसली पहले चारों स्मॉल ए आ रहे हैं और फिर कंटिन्यूसली चारों कैपिटल ए आ रहे हैं, राइट। सो फोर इस टू फोर का रेशो हम यहाँ देख रहे हैं और यहाँ पर भी वही है, ऊपर चारों कैपिटल ए हैं, नीचे चारों स्मॉल ए हैं, right. So four is to four ratio. So हमें इससे क्या समझ में आया, जो पेरेंटल टाइप बन रहा है, पेरेंटल टाइप का जो रेशो है वो क्या है, फोर इस टू फोर है। यहाँ हम देख सकते हैं पेरेंटल टाइप का जो रेशो है वो क्या है, फोर इस टू फोर। अब कुछ और कंडीशन समझते हैं, क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है, क्रॉसिंग ओवर। क्रॉसिंग ओवर की कौन कौन सी पॉसिबिलिटीज हैं समझते हैं। फर्स्ट पॉसिबिलिटी, यहाँ पे जो कैपिटल ए वाला क्रोमोसोम है उसका नीचे वाला जो पर्टिकुलर पार्ट है और इसका ऊपर वाला जो पार्ट है, इनके अंदर क्रॉसिंग ओवर हो रहा है। इसका इसका नीचे वाला आर्म है और इसका ऊपर वाला आर्म है। इनके अंदर क्रॉसिंग ओवर का क्या नतीजा होगा, देखिए क्रॉसिंग ओवर हो रहा है इसके और इसके बीच में। तो ये जो कैपिटल ए है ये यहाँ आ जाएगा इस वाले की जगह और ये स्मॉल ए ऊपर चला जाएगा। तो इसके रिजल्ट में किस तरह का जो सेग्रीगेशन के बाद में क्या कॉम्बिनेशन बनेगा, ये कॉम्बिनेशन बनेगा। देखिए जो सबसे ऊपर वाला है ये इसके अंदर कोई क्रॉसिंग ओवर नहीं हुआ है तो एज सच आ गया है। यहाँ पर क्रॉसिंग ओवर हुआ है तो जो नीचे वाला स्मॉल ए है वो ऊपर आ गया है तो ये यहाँ पर पहुँच गया है। और जो ये वाला कैपिटल ए था, जो यहाँ पे जो कैपिटल ए था वो नीचे वाले में आ गया है। सो ये देखिए ये वाला कॉम्बिनेशन यहाँ बना है। लास्ट वाला जो था इसके अंदर कोई क्रॉसिंग ओवर नहीं हुआ तो ये एज सच यहाँ पे अवेलेबल है। उसी तरह से नेक्स्ट वाली पॉसिबिलिटी देखते हैं, सेकेंड वाली पॉसिबिलिटी जिसमें इसका ऊपर वाला आर्म है और ऊपर वाले क्रोमोसोम का भी ऊपर वाला ही आर्म है। सो यहाँ पे जो ट्रांसफ़र है इनके बीच में हो रहा है। सो यहाँ पे क्या होगा, ये जो स्मॉल ए है ये यहाँ पे आ जाएगा और ये जो कैपिटल ए है ये यहाँ पे आ जाएगा। तो इसका सेग्रीगेशन के बाद में क्या कॉम्बिनेशन बनेगा, देखिए ये जो स्मॉल ए यहाँ पे आ गया है, राइट, इस वाले में कोई क्रॉसिंग ओवर नहीं हुआ है तो ये एज सच हमें दिख रहा है। थर्ड वाला यहाँ पे कैपिटल ए आ गया है, यहाँ पर स्मॉल ए ऊपर चला गया है। सो थर्ड वाले में कैपिटल ए यहाँ आया है और ये वाला जो है एज सच है, इस पर कोई क्रॉसिंग ओवर नहीं हुआ है। सो ये सेकेंड पॉसिबिलिटी हो गई। थर्ड वाली पॉसिबिलिटी देखिए, थर्ड वाली पॉसिबिलिटी के अंदर हम क्या देख रहे हैं, दोबारा वही वाला जो ऊपर नीचे का कॉम्बिनेशन है वो हम हमने यहाँ पे देख रहे हैं। यहाँ पे बेसिकली जो पहले आ, हमारा स्मॉल ए वाला क्रोमोसोम नीचे था वो अब यहाँ पे ऊपर आ चुका है और जो ब्लैक वाला ऊपर था वो यहाँ नीचे आ चुका है। सो एक पॉसिबिलिटी ये बनती है और इसके अंदर भी इसी वाले की तरह से जो है चार अलग अलग हमारे पास में रिजल्टिंग क्रोमेटिड्स या क्रोमोसोम्स आ गए हैं। ओके, नेक्स्ट पॉसिबिलिटी अगेन यहाँ पे उल्टा हो गया है, रिवर्स। यहाँ पे जो ब्लैक पहले ऊपर था और रेड नीचे था उसका उल्टा हो गया है, रेड ऊपर आ गया है, ब्लैक नीचे आ गया है। इसका ऊपर वाला आर्म है और इसका भी ऊपर वाला आर्म है, तो इसकी वजह से क्या कॉम्बिनेशन बना है देखिए, दोबारा इन दोनों के अंदर ट्रांसफ़र होगा, यहाँ पे इन दोनों के अंदर हो रहा है, राइट, यहाँ पे इन दोनों के अंदर ट्रांसफ़र होगा, जिसके अल्टीमेट रिजल्ट्स हमें ये मिलने वाले हैं। तो अगर हम इसका एस्कस बनाएं तो एस्कस के अंदर क्या हमें कॉम्बिनेशन मिलेगा देखें।
जो फर्स्ट वाला है, क्योंकि इसके बाद में क्या होगा, इसके बाद में इसका ये किसका रिजल्ट है, मियोसिस सेकेंड यहाँ पर हो चुका है, जिसकी वजह से यहाँ सेग्रीगेशन हुआ है। और मियोसिस सेकेंड के बाद में क्या होगा, माइटोसिस, जिसके अंदर इनकी डबलिंग होगी और उसके बाद में एस्कस के अंदर क्या सिचुएशन होगी वो हम देख लेते हैं। क्योंकि ये ऊपर वाला कैपिटल ए है तो दो कैपिटल ए आ जाएंगे, सेकंड वाला स्मॉल है तो दो स्मॉल ए, थर्ड वाला कैपिटल ए है तो दो कैपिटल ए और फोर्थ वाला स्मॉल है तो दोनों स्मॉल। सेकंड वाली कंडीशन के अंदर देख लेते हैं क्या कॉम्बिनेशन बन रहा है। फर्स्ट वाला जो है स्मॉल है तो दो स्मॉल बन जाएंगे, सेकंड वाला जो है कैपिटल ए है दोनों कैपिटल, फिर यहाँ वापस दोनों कैपिटल और ये जो है दोनों स्मॉल। थर्ड कॉम्बिनेशन देख लेते हैं, यहाँ पे सबसे ऊपर दोनों स्मॉल, सेकंड दोनों कैपिटल, थर्ड वाला स्मॉल और फोर्थ वाला जो है कैपिटल। ये थर्ड हमारा टाइप बन गया है। और फोर्थ वाला देखें, फोर्थ वाले के अंदर सबसे ऊपर कैपिटल, फिर स्मॉल, वापस स्मॉल और ये capital A. All right, so ये हमारे अलग अलग कॉम्बिनेशंस बन गए हैं। सो, अगर टोटल हम देखना चाहें तो कितने टाइप के हमें एस्कस यहाँ मिल रहे हैं। This is first type and this is second type, लेकिन ये दोनों कैसे हैं, पेरेंटल टाइप हैं। यहाँ पर हमारा क्रॉसिंग ओवर हो रहा है, यहाँ पे रिकॉम्बिनेशन हो रहा है, तो यहाँ पे ये वाला थर्ड टाइप हो गया, फोर्थ, फिफ्थ टाइप और ये हो गया है सिक्स्थ टाइप। तो हमें छह टाइप के यहाँ पे कॉम्बिनेशंस मिले हैं। और हमने क्या देखा था, पेरेंटल टाइप का जो रेशो था, जो पेरेंटल टाइप का पेरेंटल टाइप का रेशो था वो था फोर इस टू फोर। लेकिन यहाँ रिकॉम्बिनेशन वालों का क्या रेशो होगा वो एक बार हम देख लेते हैं। यहाँ पे टू, अगेन टू, ये फिर से टू और टू, तो यहाँ पे रेशो आ गया two is to two is to two is to two. Okay, next वाला देखते हैं, टू, देन ये कितने हैं फोर और ये वाले टू वापस। सो यहाँ पे क्या रेशो आ गया two is to four is to two. और थर्ड कंडीशन के अंदर टू, टू, वापस टू और ये टू। सो यहाँ पे दोबारा कॉम्बिनेशन आ गया two is to two is to two is to two और इसके अंदर भी two is to four is to two. Okay, so यहाँ पे रेशो आ गया फोर्थ वाले के अंदर Two is to four is to two. Okay, so ये सबके अंदर हमने देखा कि जो पेरेंटल टाइप वाला रेशियो था वो यहाँ कहीं भी नहीं है। मतलब अगर क्रॉसिंग ओवर हो रहा है तो पेरेंटल टाइप वाला रेशियो हमें नहीं मिलेगा। तो बेसिकली हम आराम से पहचान सकते हैं कि कौन से वाले पेरेंटल टाइप्स हैं और कौन से वाले जो हैं वो रिकॉम्बिनेंट टाइप्स हैं। सो रिकॉम्बिनेंट टाइप्स का जनरली हमें क्या रेशो देखने का, देखने को मिलेगा, रिकॉम्बिनेंट टाइप का रेशो जनरली हमें देखने को मिलेगा या तो two is to two is to two is to two या फिर two is to four is to two. ये दो कॉम्बिनेशंस यहाँ पे हमें देखने को मिल रहे हैं। सो गाइज, जो हमारे रिकॉम्बिनेंट टाइप्स हैं उनको हम एक और टर्म से भी बुलाते हैं, that is second division segregation, because जो सेग्रीगेशन हो रहा था यहाँ पे, सेग्रीगेशन किसके बाद में हो रहा था, मियोसिस सेकंड के बाद में, राइट। मियोसिस सेकंड के बाद में यहाँ पे सेग्रीगेशन होके ये चार अलग-अलग जो हमारे पास में सेल्स बन जाते हैं, जिसके बाद माइटोसिस होके इनका डबलिंग होता है। इसीलिए जो ये सेग्रीगेशन हो रहा है, मतलब क्रॉसिंग ओवर के बाद इनका अलग होना जो है, सेग्रीगेशन होना सेकेंड मियोसिस के बाद हो रहा है, इसीलिए इनको सेकेंड डिवीजन सेग्रीगेंट्स भी कहते हैं, सेकेंड डिवीजन सेग्रीगेशन एस्काई भी इन्हें कह सकते हैं। सो, अगर हमें रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो उसका फॉर्मूला है recombination frequency is equal to half into जितने भी हमारे पास सेकेंड डिवीजन सेग्रीगेंट्स या फिर रिकॉम्बिनेंट्स हैं upon total asci, S D S asci upon total asci into hundred. तो ये हमारा रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करने का फॉर्मूला है। ओके, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हम करके समझ लेते हैं इसको। सो, ये हमें क्वेश्चन दिया गया है कि यहाँ हमें क्या फाइंड आउट करना है, distance between two sorry centromere and gene A. हमें फाइंड आउट करना है कि ये एक पर्टिकुलर क्रोमोसोम है जिसके अंदर ये जीन ए है, सेंट्रोमियर से इस जीन का जो हमारा डिस्टेंस है वो क्या होगा अप्रॉक्सीमेट, ये हम यहाँ फाइंड आउट करना चाहते हैं। सो, uh, हम पहले समझते हैं कि जो फर्स्ट वाला एस्काई है उसके अंदर टोटल पॉपुलेशन कितनी है, 42। ओके, सेकेंड कॉम्बिनेशन आया है 44 में, थर्ड वाला कॉम्बिनेशन 4 में है और नेक्स्ट 3, 2 और 5 में। तो यहाँ पे क्या हम देख सकते हैं इनका रेशो, ये देखिए चारों एक जैसे हैं और ये भी एक जैसे हैं, तो यहाँ पे 4 और 4 का रेशो यहाँ बन रहा है। सो four is to four ratio हमें दिख रहा है, यहाँ पे भी four is to four ratio हमें दिख रहा है। सो ऑब्वियसली ये दोनों कौन से हैं, पेरेंटल टाइप हैं।
और यहाँ पे हमें क्या रेशो देखने को मिल रहा है, two is to four is to two. So two is to four is to two का मतलब ये क्या है, रिकॉम्बिनेंट है या फिर सेकेंड डिवीजन सेग्रीगेंट है। और नेक्स्ट वाले में वापस वही two is to four is to two, same ratio है इन दोनों का ही, इसका भी और इसका भी। और यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है two is to two is to two and two, right. और इसका भी वही है टू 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 और टू वाला। सो, इसका मतलब क्या है कि इन चारों के अंदर क्या हुआ है, रिकॉम्बिनेशन। ये रिकॉम्बिनेशन के रिजल्ट्स हैं ये चारों, और ये जो दोनों हैं ये क्या हैं, पेरेंटल टाइप हैं। ऑलराइट, तो अब हमारा फॉर्मूला था half into second division segregants upon total into hundred. Okay, so ये इससे हमें पता चल जाएगा रिकॉम्बिनेशन या फिर आपका जो डिस्टेंस बिटवीन जीन्स है, रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी और डिस्टेंस बिटवीन जीन्स, दोनों चीज़ें यहाँ से पता लग जाएंगी। सो, इसको हम एक बार सॉल्व कर लेते हैं। Half into second division segregants कितने हैं, इनका टोटल करना होगा। So four plus three plus two plus five upon total, सबका टोटल यहाँ पे लिखना है। So forty two plus forty four plus four plus three plus two plus five, okay, so और इंटू हंड्रेड। तो यहाँ पे हम देखें हाफ इंटू ये हो गया सेवन नाइन और fourteen upon forty two and forty four, eighty six, eighty six और फोर्टीन हंड्रेड। सो ये हो गया हंड्रेड, राइट, इंटू हंड्रेड। तो इसका आंसर क्या आ गया है हमारे पास, आ, ये हो गया है seven centimorgan. Alright guys, so seven centimorgan is also equal to, this is distance, right, distance between, distance between gene A and centromere, okay, और this is also equal to 7%, that is the recombination frequency. All right, and this is also equal to 7 map units, which is basically the map distance.
सो ये सभी यूनिट्स आपको ध्यान रखनी है। और अगर आपको मॉर्गन्स में आंसर दिया है तो इसका आंसर आ जाएगा point zero seven morgan. So this is also equal to point zero seven morgan, seven centi morgan या फिर सेवन परसेंट इसकी recombination frequency and seven map units इसका मैप डिस्टेंस। सो अगर आपको निकालना आए कोई सी भी यूनिट में तो यही मेथड है, यही आपका फॉर्मूला है जो सभी के लिए अप्लाई हो जाएगा। ओके, सो इससे आप ये सभी तरह के जिस भी फॉर्म में आपको आंसर पूछा जाए, अगर आपको पूछे रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी बताइए तो इसी फॉर्मूला से आप निकाल के डायरेक्टली रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी बता सकते हैं। अगर आपको distance between centromere and gene A पूछा जाए तो आप इस तरह से जो है distance between gene and centromere भी बता सकते हैं। वो चाहे आपसे सेंटी मॉर्गन में ऑप्शंस दिए हों, अगर मॉर्गन में दिए हुए हैं तो इसको हम क्या करेंगे, हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो इस जो मॉर्गन के अंदर आपका आंसर आ जाएगा। अगर मैप डिस्टेंस पूछा हो सेंट्रोमियर और जीन के बीच में क्या, या फिर उसका जो पर्टिकुलर सेंट्रोमियर से क्या मैप डिस्टेंस है, तो सेवन मैप यूनिट्स इसका डिस्टेंस है, ये भी आप बता सकते हैं। So I hope this one is clear to you. एक और क्वेश्चन है जो CSIR NET में ही पूछा गया है, इसको और देख लेते हैं। Neuros in Neurospora a crossover is take is taken between genotypes A and A, uh, capital and small, results in ascus with ascospores of genotype as shown below. So हम देख सकते हैं सीधे इस तरह के क्वेश्चंस आते ही सबसे पहले इनका जो है रेशो देखो किस तरह का रेशो है। So two is to four is to two का मतलब क्या है, क्या है, रिकॉम्बिनेंट टाइप है, रिकॉम्बिनेंट टाइप है, पेरेंटल टाइप नहीं है, या फिर हम इसको सेकेंड डिवीजन सेग्रीगेंट भी कह सकते हैं। सो, यहाँ पे ऑप्शंस देखते हैं। Statement P to S are events that could have occurred during the meiosis. तो क्या क्या हुआ होगा, crossing over between centromere and a gene, बिल्कुल जी सही बात है, सेंट्रोमियर और जीन के बीच में कहीं ना कहीं क्रॉसिंग ओवर हुआ है, ये यहाँ पे था पहले क्रोमोसोम के ऊपर ये वाला जीन, अब जो है इसका कहीं ना कहीं सेंट्रोमियर और जीन के बीच में इनका ट्रांसफर हुआ है। Alright, segregation of alleles A and A in meiosis one, क्या सेग्रीगेशन मियोसिस वन में होता है? ये नहीं होता, ये बिल्कुल ठीक बात है। Segregation of alleles A and A in meiosis two, बिल्कुल जी मियोसिस टू के ही अंदर सेग्रीगेशन होता है मियोसिस टू के बाद में। Assortment of alleles A and A, क्या यहाँ पे असॉर्टमेंट हो रहा है? क्या अलील्स ए और ए का यहाँ पे असॉर्टमेंट मतलब क्या ये इंडिविजुअली एक दूसरे से अलग अलग जा रहे हैं?
यहाँ पे असॉर्टमेंट वाला केस नहीं है क्योंकि यहाँ पे क्रॉसिंग ओवर हो चुका है, तो अभी जो इनके क्रोमोसोम है वही चेंज हो गए हैं, राइट। सो इंडिविजुअली अकेले असॉर्ट नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे जो है इनके अंदर कुछ चेंजेस आ चुके हैं। Which of the above events could correctly explain the observation shown in the figure? So P followed by R, पहले P और फिर R, मतलब पहले क्रॉसिंग ओवर हुआ है और उसके बाद में सेग्रीगेशन, ये बिल्कुल ठीक लग रहा है। P followed by Q, crossing over and then segregation in meiosis 1, ये मियोसिस 1 में नहीं होता है। R alone, segregation of alleles, बिल्कुल इसके साथ में P भी सही है तो इसको भी हम नहीं कह सकते, और S alone ये तो बिल्कुल ही सही नहीं है। सो यहाँ पे जो हमारा A है वो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ओके uh, गाइज, अगर थोड़ा सा हम देखना भी चाहें कि ये जो कॉम्बिनेशन है किस तरह से बना होगा, जस्ट आउट ऑफ क्यूरियोसिटी, तो क्या हम इसको बना सकते हैं? अब आप लोग भी इस तरह की कुछ चीज़ें ट्राई कर सकते हैं जिससे कि आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो और भी क्लियर होंगे। सो सपोज़ uh, ये जो है हमारा कैपिटल ए है और ये भी कैपिटल ए है, और इस वाले केस के अंदर ये वाला स्मॉल ए है और ये स्मॉल ए है, तो किस तरह का क्रॉसिंग ओवर होगा जिससे कि हमें ये वाला कॉम्बिनेशन मिल जाए। तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा, ये जो ए है स्मॉल ए, इसको अगर हम यहाँ पहुँचा दें और इस कैपिटल ए को अगर हम यहाँ पर ले आएँ तो I think ये वाला कॉम्बिनेशन बन जाएगा। सो, मुझे लगता है कि ये किस तरह का क्रॉसिंग ओवर होगा इन दोनों के बीच में, मतलब इस वाले क्रोमोसोम का जो नीचे वाला आर्म है उसका क्रॉसिंग ओवर यहाँ पे नीचे वाले के साथ में होगा, राइट। ये क्रॉसिंग ओवर अगर होता है तो इसके रिजल्ट्स क्या बनेंगे, एक बार वो भी ड्रॉ करके देख लेते हैं। ओके, यहाँ पे कैपिटल ए है, अब क्योंकि नीचे वाले आर्म से हमने क्रॉस करवाया है तो यहाँ पे क्या आ गया स्मॉल ए, और जो नीचे वाला क्रोमोसोम है उसके अंदर ये जो है ये तो एज सच आ जाएगा, स्मॉल ए ही आएगा, ये भी स्मॉल ए, ओके। और यहाँ पे जो है हमारा ये वाला आर्म का जो कैपिटल ए है वो हमने यहाँ पहुँचा दिया है, सो यहाँ पे कैपिटल ए। सो सेग्रीगेशन के बाद में क्या बनेगा देखिए, यहाँ पे कैपिटल ए, ऑल राइट, और ये जो है स्मॉल ए, इस वाले का ये स्मॉल ए और नीचे आ गया हमारा कैपिटल ए। अभी इसका क्या होगा, डबलिंग हो जाएगा, डबलिंग के बाद में I guess बिल्कुल यही वाला जो कॉम्बिनेशन है ये हमारा बन जाना चाहिए। So guys I hope you got this class और आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से समझ में आ गया है।
और इसी तरह अगर आप हमारे साथ में कंप्लीट कोर्स CSIR NET का करना चाहते हैं तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नया बैच शुरू होने जा रहा है फर्स्ट ऑफ नवंबर से और जिसकी वैलिडिटी आपको 12 मंथ्स के लिए मिल जाएगी और इसका जो अभी ऑफर प्राइस है वो 19,999 में आपको ये कोर्स अवेलेबल है। So thank you so much guys and have a nice time.